जाविद मुझे चाहिए पोच्ताज हमारे सामने करवाई जाए उसकी अत्या भी हमारे सामने यो नहीं चाहिए जाविद मुझे चाहिए पोच्ताज हमारे सामने करवाई जाए और फिर उसकी अत्या भी हमारे सामने यो नहीं चाहिए मेरे बच्चे खाते तरपा-तरपा करे बगा बगा गें बायसे हैं चाहिए मुझे बुभी मुझे नए हमारे बच्चे लिए पत्स मुखे नहीं हमरे बटे बच्चे कि आनमे पैदा कि अम शबूचो हमने बड़े ऐप्रेंस और धिर कि गहाएं यह बड़े आपरेजिंसे में तक परटा हुआ हुआ है। यह शब्द दर्द बयां करते हैं उस माँ के जसके दो बच्चों की बहरहमी से हप्ध्या करती गई। मामला मंगलवार 19 मार्च का है बदाईयों के सिविल लाइन स्थाना इलाके की बाबा कॉलिनी में साजित और जावेद दो भाईयों की नाई की दुकान है शाम के अंधेरे में साजुद दुकान के सामने रहे रहे विनोट सिंग के घर गया और बारा साल के आयूश और छे साल के आहन की गला काट कर खत्या कर दी इस दोरान उसका भाई जावेद घर के नीचे खड़ा रहा खटना के चश्मदीद और मृतकों के भाई युवराज ने बताई कि साजुद ने उसके बड़े भाई आयूश से चाय लाने को कहा और छोटे भाई आहन से पानी जब दोनों उपर पहुँचे तो तेस तर्रार हत्यार से उनका गला काट दिया जब छोटा भाई आहन ची खा तो युवराज भागता हुआ उपर गया युवराज ने कहा कि तब तक वो मेरे दोनों भाईयों को मार चुका था मुझे देखते ही उसने मुझे मारने की भी कूशच की मैंने धक्का दिया और मैं नीचे भागाया साजित खून में लथपत था पुलिस को जानकारी मिली उसका पीछा किया गया और शेखुपूर के जंगलों में उसे पकड़ने के लिए फाइरिंग की गई हालाकि एंकाउंटर में उसकी मौत हो गई मामले में साजित के भाई जावेद को भी आरूपी बताया जा रहा है जावेद मौके से फरार चल रहा था हालाकि उसे बरेली से पकड़ा गया है स्थानी लोगों में आकरोश है और माबाब इनसाफ की गुहार लगा रहे है तो तक बच्चों की मा का कहना है कि जावेद को उनके आगे मारा जाए हमारे सामने चाहिए पूचतांस हमारे सामने करवाई जाए और फिर उसकी अत्या भी हमारे सामने यह उनी चाहिए जब तक उसे सामने नहीं देंगे तब तक नहीं है मारे बच्चे काटे तर्पा तर्पा के मारे बगा बगा के बाइसे मुझे चाहिए मुझे बो भी मुझे नहीं हमारे बच्चे हमने पैदा किया हम से पूछो हमने बड़े अपरेशन से तीन बच्चे किया हमारे पेट दर्द कर दर्द मैं दर्द भूल गई बच्चों के पीछे हैं। हमारे तीन अप्रेजर्स वारा एक ही रहे गया। हमारे से अप्रेजर्स पेट पटा हुआ है। पिता विनोत सिंग का भी बयान सामने आया है। वो ये जानना चाहते हैं कि साजद ने ऐसा क्यों किया। क्या किसी ने आयूश और आहन को मारने के लिए साजद को कहा था। वो ये चाहते हैं कि जावेद से पूरी पूछताच की जाए। पुलिज को मुझसे तकलीब थी हमारे परिवार को पूरा मारताथ से युदु पूरी परिवारा से लिए देखता और नहीं देखता कोई तो नहीं को एक एक तकर मात जला आता चैश संपी किया लिए बो तो बो बताय किसके शकप उसने काम किया है। जब पकड़ा जाए उसे ब्यान सुने जाए उसके तर पता चलेगा मझे तो हम ऐसे करें किसने मत्रा उसके आगी जाएं इस दीजिए को हम तो सरकार से यह परातन है कि उसको पकड़ा गरबदारी हो सकी और हमारी जाँ चाहिए कि हम किस काड़ा यह काम हुआ है पहले उसमें पूरी इंकाली करिए कि यह समस्या क्यों खड़ी है इसका काल कि हमारे बच्चे क्यों वारे गए लिए तो जब तो के इनकाउंटर कर दिया तो पर पता चले लेगा कुछ में तो पकड़ा जाये वह पकड़ने के बाद कूरा कहानी उससे पता चली जाए कि किसस पुलिस हिरासत में है पूरे लाके की स्थानिय लोग केवल इनसाफ चाहते हैं कि आखिर उन दो मासुमों की क्या गलती थी